हेलो गाइस, technical knight में आपका स्वागत है। आज की जो अपडेट है वो सेल यानी कि steel authority of India limited की तरफ से, जो कि एक पब्लिक सेक्टर यूनिट है, महारत्न कंपनी है। दोस्तों इसमें प्लांट यूनिट्स और माइंस डिवीज़न में टोटल 314 नंबर वैकेंसी निकल के आई हुई है, जिसमें कि आपने डिप्लोमा करके रखा है, रिस्पेक्टिव ट्रेड से अप्लाई कर पाएंगे। लगभग सभी ब्रांच वालों को यहाँ पर सीटें देखने को मिल जाएगी। तो इस वीडियो में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे क्या होगी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या है सिलेक्शन प्रोसेस, एप्लीकेशन फीस क्या रखी गई है। तो देखिए हमें सेल की ऑफिशियल साइट पर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्ट वेबसाइट पर आ जाएंगे। और जो भी करना चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पर आपको टेक्निकल जॉब्स रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर जैसे देख सकते हैं आप, जॉब्स के सेक्शन में देखिए लिखा हुआ है advertisement number zero one slash two thousand twenty four for recruitment of operator cum technician training O C T T for plants unit mines of SAIL. तो यहाँ पर टोटल 314 नंबर वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। Recruitment notification for appointment in various plant unit mines of SAIL. SAIL के प्लांट यूनिट और माइंस की तरफ से रिक्रूटमेंट देखने को मिल जाएगी, जो कि केवल OCTT की पोस्ट यहाँ पर रखी गई है डिप्लोमा वालों के लिए। तो किस किस यूनिट्स में रिक्रूटमेंट निकल के भी थोड़ा डिटेल्स में देखेंगे यहाँ पर, तो वीडियो थोड़ा लंबी होगी तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। एएसपी यानी कि alloy steel plant at Durgapur West Bengal, यानी कि जो भी अगर आपको एएसपी यूनिट मिलती है तो आपको दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में ज्वाइनिंग होगी। बीएसएल यानी कि Bokaro steel plant Jharkhand, BSP Bhilai steel plant Chhattisgarh और उसके माइंस में, CFP Chandrapura ferro alloy plant and Chandrapura Maharashtra, DSP Durgapur steel plant at Durgapur West Bengal, ISP IISCO steel plant जो कि बर्नपुर वेस्ट बंगाल में आएगा, RSP Rourkela steel plant, RDCS यानी research and development centre for iron and steel at Ranchi Jharkhand and its unit at different location in different state, SRU यानी कि SAIL refractory unit at Bokaro. तो ये सारी यूनिट में आपको सीटें देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले देखते हैं OCTT metallurgy की, देख सकते हैं बीएसएल में 10 है, बीएसपी में 12, सीएफपी में 1, डीएसपी में 10, आईएसपी पे 9, आरएसपी पे 14 और उसके बाद आरडीसीआई में एक सीट रखी। टोटल मेटलर्जी की 57 सीटें देखने को मिल जाएंगी। कैटेगरी डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ तो आप देख लीजिएगा। इसी क्रम में देखते हैं OCTT electrical की सीटें, एएसपी में 2 सीटें हैं, बीएसएल में 17 है, बीएसपी में 15, सीएफपी में 1, आईएसपी में 13, आरएसपी में 8, एसआरयू में 8। टोटल इलेक्ट्रिकल की जब आप काउंट करेंगे तो 64 यानी कि 64 सीटें देखने को मिल जाएगी OCTT electrical की। बात करते हैं OCTT mechanical की, यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी रखी गई है मैकेनिकल वालों के लिए। एएसपी की 3, बीएसएल की 24, बीएसपी की 35, सीएफपी की 2, डीएसपी की 10, आईएसपी की 18, आरएसपी की 7 और आरडीसीआईएस की एक सीट रखी गई है। टोटल जब आप ऐड करेंगे तो टोटल 100 सीटें देखने को मिल जाएंगी OCTT mechanical post के लिए।
OCTT इंस्ट्रूमेंटेशन में बीएसएल में पाँच, बीएसपी में पाँच, आईएसपी में तीन, आरएसपी में चार, टोटल सत्रह सीटें देखने को मिल जाएगी इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए। ओसीटीटी सिविल की भी सीटें रखी गई हैं, सिविल की बहुत ही कम आती हैं, लेकिन यहाँ पर सीटें देखने को मिल जाएंगी। ओसीटीटी सिविल में बीएसएल में दो, बीएसएफ बीएसपी में चार, सीएफपी में एक, आईएसपी में नौ, आरएसपी में छः, टोटल सीटें आपको बाईस देखने को मिल जाएगी सिविल इंजीनियरिंग में। उसके बाद बात करते हैं केमिकल वालों के लिए। केमिकल में बीएसएल में सिक्स सीटें हैं, बीएसपी में थ्री, डीएसपी में फाइव, आईएसपी में फोर। केमिकल की सीटें जब आप काउंट करेंगे टोटल अठारह यानी कि एटीन सीटें देखने को मिल जाएगी केमिकल वालों के लिए। इसी क्रम में ओसीटीटी सेरामिक वालों में छः सीटें देखने को मिल जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक्स में आठ सीटें देखने को मिल जाएंगी टोटल। कंप्यूटर वालों के लिए टोटल ट्वेंटी सीट देखने को मिल जाएगी। ड्राफ्ट्समैन में दो सीटें देखने को मिल जाएगी। टोटल जब आप सीटें काउंट करेंगे तीन सौ चौदह वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी वैकेंसी रखी गई इस बार। जो भी कैंडिडेट पीडब्ल्यू कैटेगरी के तो देख लीजिएगा किस किस कैटेगरी के पीडब्ल्यू कैटेगरी वाले मान्य होंगे। बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ओसीटीटी ट्रेनिंग मेटलर्जी में जो एज लिमिट है आपकी अठारह तीन दो हज़ार चौबीस से काउंट की जाएगी। अठारह से अट्ठाईस साल के उम्मीदवार अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। आपने मैट्रिकुलेशन विद थ्री ईयर का फुल टाइम डिप्लोमा करके रखा है, मेटलर्जी इंजीनियर से अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आपने डिप्लोमा करके रखा है इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से अप्लाई कर पाएंगे। मैकेनिकल में एज लिमिट सारे में देख लीजिएगा अठारह से अट्ठाईस साल है। मैकेनिकल में तीन साल का आपने मैकेनिकल इंजीनियर से डिप्लोमा करके रखा है, अप्लाई कर पाएंगे। इंस्ट्रूमेंटेशन में थ्री ईयर का डिप्लोमा करके रखें इंस्ट्रूमेंटेशन से या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल से या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन ऑटोमेशन से एलिजिबल हो जाएंगे। कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। ओसीटीटी ट्रेनिंग सिविल में थ्री ईयर का full time diploma civil engineer से करके रखें, एलिजिबल हो जाएंगे। केमिकल में थ्री ईयर का डिप्लोमा करके रखें, केमिकल इंजीनियर से अप्लाई कर पाएंगे। सेरामिक्स में थ्री ईयर का डिप्लोमा सेरामिक्स से रिक्वायर्ड है। इलेक्ट्रॉनिक्स में देखिए डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स करके रखें या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी कि electrical and electronics OCTT electronics post में भी अप्लाई कर पाएंगे और इलेक्ट्रिकल की पोस्ट में भी अप्लाई कर पाएंगे। देखिए electrical and electronics engineering electrical में भी अप्लाई कर पाएंगे और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स में भी। Electronics and telecommunication, electronics and communication, electronics instrumentation, ये सारे ब्रांच एलिजिबल हो जाएंगे इलेक्ट्रॉनिक्स पोस्ट के लिए। ओसीटीटी ट्रेनिंग कंप्यूटर आईटी में मैट्रिकुलेशन थ्री ईयर फुल टाइम का डिप्लोमा कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि आईटी वाले भी एलिजिबल हो जाएंगे। ओसीटीटी ट्रेनिंग ड्राफ्ट्समैन में केवल ड्राफ्ट्समैन की एक ऐसी पोस्ट है जिसमें आपको एक साल का एक्सपीरियंस है ड्राफ्ट्समैन या फिर design assistant having work in AutoCAD system for drawing preparation in industrial या फिर कमर्शियल स्टील, तीन साल का डिप्लोमा सिविल के साथ एक साल का एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड है, या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर या फिर मैकेनिकल इंजीनियर या फिर आर्किटेक्ट असिस्टेंटशिप, ये सारे ब्रांच में एक साल का डिप्लोमा के बाद आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है।
बात करते हैं मिनिमम परसेंटेज की, तो 50% for unreserved post and post reserve for OBC EWS, 40% for post reserve for SC ST PW, यानी कि मिनिमम 50% मार्क्स होना चाहिए, 40% रिजर्व कैंडिडेट के लिए होना चाहिए। देखिए, जो भी candidate possessing the request qualification through distance mode या फिर करस्पॉन्डिंग कोर्स या फिर off campus are not eligible to apply, यानी कि आपका रेगुलर बेसिस में कोर्स होना चाहिए। बात करते हैं इमोलमेंट एंड अदर बेनिफिट्स की, यानी कि आपकी ट्रेनिंग क्या होगी और आपको सैलरी क्या रखी जाएगी। जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं उनको 2 साल ट्रेनिंग पीरियड में रखा जाएगा। 2 साल में आपको पहले साल 16,100 रुपये दिया जाएगा पहले साल में। जैसे फर्स्ट ईयर कंप्लीट होता है आपके बाद सेकेंड ईयर में आपको 18,300 रुपये स्टाइपेंड के रूप में देना होगा। This will also get for free medical facilities मिल जाएगी आपको, लीव एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। उसके बाद जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है 2 साल की, एस थ्री ग्रेड में आपका प्रमोशन हो जाएगा, जिसमें आपकी छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये बेसिक से स्टार्ट हो जाएगा। लगभग आपको सैलरी 40 से पैंतालीस हज़ार सैलरी देखने को मिल जाएगी इन हैंड। देखिए एस थ्री ग्रेड आपको मिल जाएगा, जिसमें सी टी सी दिया हुआ है अप्रोक्सीमेट 10.1 लाख पर एनम। बात कर लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन, यानी कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। देखिए सबसे पहले आपको 100 ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें 2 सेगमेंट होंगे, जो कि 50 क्वेश्चन डोमेन के होंगे, 50 एप्टीट्यूड टेस्ट के होंगे। डोमेन में जिस भी डिसिप्लिन से आप बिलोंग करते हैं उसके क्वेश्चन होंगे। एप्टीट्यूड में आपके इंग्लिश, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, जीके, ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डिटेल्स में एप्टीट्यूड के क्या क्वेश्चन होंगे हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी इस वीडियो में देख लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। 90 मिनट आपको मिल जाएगा, जो कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा गया 50% you R, E W S, O B C वालों के लिए, 40% S C, S T, O B C वालों के लिए, सॉरी you R, E W S वालों के लिए 50% और बाकी सारे कैंडिडेट को 40%। यहाँ पर सी बी टी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। स्किल टेस्ट क्वालिफाइंग नेचर होगा। स्किल टेस्ट में वन रेशियो थ्री के रेशियो में बुलाया जाएगा, यानी कि अगर आपकी कहीं पे एक सीट है तो वहाँ पर 3 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। स्किल टेस्ट में केवल क्वालिफाइंग नेचर है, उसमें कोई भी मार्क्स नहीं मिलने वाले। फाइनल सिलेक्शन आपका सी बी टी के बेस पर होगा, यानी कि मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स आपको सी बी टी में गेन करने होंगे। बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की। हाइट 155 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 143 सेंटीमीटर, वेट मिनिमम 45 केजी, फीमेल के लिए 35 KG, chest 75 centimetre and 79 centimetre on expansion और 70 सेंटीमीटर एंड 73 कम ऑन एक्सपेंशन, यानी कि फीमेल वालों के लिए नहीं है, ये क्रॉस कर दीजिएगा। डिस्टेंस विजन, डिस्टेंस में कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको, सिक्स बाई बारह विदाउट या विदाउट ग्लासेस, विद और विदाउट ग्लासेस, यानी कि आपका कोई भी 4 डायप्टर का भी आपका लेंस लगता है तो भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली, यानी कि आपको विद ग्लासेस सिक्स बाई सिक्स नज़र आना चाहिए। कलर विजन के बारे में बात करते हैं, normal in lantern test with maximum aperture, night blindness will be disqualify, यानी कि अगर किसी कैंडिडेट को नाइट ब्लाइंडनेस है तो वो डिस्क्वालिफिकेशन के अंतर्गत आएंगे।
बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। एप्लीकेशन फ़ीस आपको पाँच सौ रुपये देना होगा जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। जो भी candidate S C S T P W D ex serviceman या फिर डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है उनको केवल दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में देना होगा। बात करते हैं टेस्ट सेंटर की, तो date, time and test venue of CBT या फिर skill test will be intimated to eligible candidate through admit card, यानी कि केवल आपको एडमिट कार्ड में देखने को मिल जाएगा कॉल लेटर में। And information shall be share through email, SMS and SAIL website, यानी कि जैसे एडमिट कार्ड आएंगे आपको मेल, एसएमएस के द्वारा प्राप्त हो जाएंगे और सेल की वेबसाइट पर भी डाउनलोड कर दिए जाएंगे। बात आते हैं आपको अप्लाई कैसे करना होगा। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने का सारा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ। सबसे पहले आपको न्यू यूजर पर क्लिक करके वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। जैसे आपको रजिस्ट्रेशन होगा उसके बाद यूजर आईडी मिल जाएगी, उस यूजर आईडी लॉगिन करके आपको एप्लीकेशन फॉर्म भर लेना होगा। जो भी कैंडिडेट एक से ज़्यादा पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ध्यान में रखना है कि at the time of application candidate should keep in mind that the date of CBT या फिर skill test for more than one post discipline में कोइंसाइड, यानी कि एक एक से ज़्यादा पोस्ट पे एक ही दिन में एग्जामिनेशन या फिर स्किल टेस्ट किए जा सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। लास्ट में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट की। जो starting date of submitting online application है छब्बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस स्टार्ट हो चुका है, जिसको आप अठारह मार्च दो हज़ार तेईस तक अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यही एक अपडेट देनी थी। वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करें, चैनल को नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।